Hello friends, welcome to our channel Gyan Ganga Ayurveda classes में आज हम लोग बात करने वाले हैं अभ्यंग। एक टॉपिक है, बहुत ही सुंदर टॉपिक है अभ्यंग, जो कि चरक संहिता सूत्र स्थान का पांचवा चैप्टर के अंतर्गत है और उस चैप्टर का नाम क्या है, मात्राशितीयध्याय। तो देखेंगे इस अभ्यंग को हम लोग अन्य नाम से भी क्या जानते हैं, तो इसको देखते हैं आचार्य चरक ने किस नाम से दिया है, तैल मर्दन। अभ्यंग का मतलब होता है तैल मर्दन, तैल मर्दन। तैल मर्दन कहाँ करेंगे, शरीर में तैल मर्दन की बात की है चरक, चरक ने, तो उन्होंने इसी टॉप इसी नाम से उन्होंने वर्णन किया है। अब इसको सिंपली हम लोग तेल की मालिश भी बोलते हैं, तेल की मालिश भी बोलते हैं, और इसी को हम लोग मसाज भी बोलते हैं, मसाज। तो शरीर का मसाज कराना, जैसे शरीर जब थका रहता है तो कहीं ना कहीं उसको अभ्यंग की क्रिया करते हैं। तो आइए देखते हैं कि abhyanga kya hai. तो चरक ने जो अभ्यंग की शुरुआत की है उन्होंने एक उपमा के तहत की है, तो किस तरह से की देखते हैं। इसके बाद देखेंगे अभ्यंग को चरक ने किस प्रकार से एक्सप्लेन किया है, इसकी तुलना किससे की है। तो देखेंगे यहाँ उन्होंने एक थोड़ा सा लंबा चौड़ा एक्सप्लेन किया है, बट आपको समझ में आ जाएगा। उन्होंने कहा है कि जिस प्रकार तैल घृत इत्यादि के लेप से, जैसे कोई घड़ा होता है उस पर लेप कर दें तो जिस, तो इसको इस तरह से पढ़ेंगे, जिस प्रकार तैल घृत इत्यादि के लेप से घड़ा और तैल मर्दन से चर्म और उपांग अर्थात तेल डालने से गाड़ी के पहिए का जो एक्सिस या अक्ष मजबूत और क्लेश सह होता है। कहने का मतलब किसी भी घड़े के ऊपर जब तेल की मालिश कर देंगे तो मजबूत हो जाएगा और क्लेश सह हो जाएगा, जल्दी टूटेगा नहीं। उसी तरह से कि तेल मर्दन से चमड़ा, जो चमड़ा होता है मजबूत हो जाता है, तेल मालिश से चमड़ा। और उपांग, जैसे गाड़ी के पहिए में जब हम तेल डालते हैं तो उसका एक्सिस जो अक्ष होता है वो भी मजबूत और क्लेश सा हो जाता है। उसी तरह से उसी तरह से तैल मर्दन से त्वचा दृढ़ और सुंदर, मतलब मनुष्य के शरीर में अगर तेल की मालिश किया जाए, अभ्यंग किया जाए, त्वचा क्या हो जाएगी, दृढ़ अर्थात मजबूत, सुंदर अर्थात चमकीली हो जाती है और शरीर में वातजन्य रोग नहीं होते हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि तेल का प्रयोग किसके लिए करते हैं, वात के शमन के लिए करते हैं। तो शरीर में अगर तेल का प्रयोग कर रहे हैं, अभ्यंग कर रहे हैं या तेल की मालिश कर रहे हैं तो वातजन्य रोग नहीं होते हैं तथा क्लेश सह एवं व्यायाम सहने की शक्ति भी आ जाती है। तो ये तो बात चरक ने कही थी। ये किसने कही थी, चरक ने कही थी। अब हम लोग बात करते हैं कि सुश्रुत ने क्या बोला है। सुश्रुत ने अभ्यंग के बारे में कुछ सुंदर टॉपिक बताया है, जैसे अभ्यंगो, उन्होंने कहा अभ्यंगो, अभ्यंगो मार्दव कर, मार्दव मार्दव करह कफ वात निरोधन, कफ वात निरोधन, ठीक है ना। तो कफ वात निरोधन कहने का मतलब कि अभ्यंग क्या करता है, शरीर में मृदुता लाता है। अभ्यंग से क्या होता है, शरीर में मृदुता आती है। मार्दव कर मतलब होता है मृदुता लाना, और अभ्यंग करने से अर्थात तेल की मालिश करने से कफ और वातजनक व्याधि का निरोध होता है, अर्थात नहीं होता है। तो कफजन वातजन व्याधि नहीं होती अभ्यंग से शरीर में या तेल की मालिश से शरीर में मृदुता आती है, मृदुता आती है। मृदुता मतलब शरीर में लचीलापन होता है, शरीर के अंग प्रत्यंगों में मजबूती आती है। तो इस तरह से बात सुश्रुत ने कही है। आइए बात करते हैं कि जो अभ्यंग करते हैं उसका वैज्ञानिक आधार क्या है, साइंटिफिक बेसिस क्या है, जो चरक ने क्लियर कट बोला है। देखेंगे अभ्यंग, अभ्यंग जो जिस बेसिस पे कार्य करता है उसका साइंटिफिक बेसिस क्या है। यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं कि जो हम लोग अभ्यंग जो करते हैं जिसकी वजह से ये सब चीज़ें हो रही है, शरीर जो है मजबूत हो रहा है, वातजन रोग नहीं रहा, उसका साइंटिफिक बेसिस क्या है, उसका वैज्ञानिक आधार क्या है। चरक ने क्लियर कट इसका एक्सप्लेन किया है। देखेंगे इसका बहुत बढ़िया चरक ने एक्सप्लेन किया। चरक ने बोला है कि जो स्पर्श इंद्री होती है, स्पर्श इंद्री, स्पर्श इंद्री, स्पर्श इंद्री अर्थात त्वचा, कहाँ पर होती है स्पर्श इंद्री? त्वचा में। त्वचा, स्पर्श इंद्रिय अर्थात त्वचा में क्या होता है, में वायु, ये वात का अधिष्ठान होता है। ये स्पर्श इंद्रिय त्वचा में वात अधिष्ठान होता है, ठीक है ना, वात होती है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि जो स्पर्श, जो सिंपली जो स्पर्श होता है, स्पर्श अर्थात टच, जो स्पर्श होता है किसके थ्रू होता है, तो देखेंगे स्पर्श का जो अनुभव, स्पर्श का अनुभव जो हम लोग के कोई टच करता है तो ये अनुभव किसके थ्रू होता है, ये त्वचा के आश्रित होता है। अनुभव जो होता है त्वचा अर्थात त्वक इंद्री, त्वक इंद्री या स्पर्श इंद्री के आश्रित होता है, के आश्रित है, ठीक है ना। तो हम लोग कहने का मतलब कि जो स्पर्श इंद्रिय त्वचा में क्या होता है, वात का अधिष्ठान होता है। जो हम लोग को स्पर्श या टच का अनुभव होता है वो कहीं किसके आश्रित है, वो भी त्वचा के आश्रित होता है। अब बात कर रहे हैं कि जब हम लोग त्वचा में तेल की मालिश करते हैं, तेल, तेल मालिश करते हैं, तेल की मर्दन करते हैं, तो क्या होगा, तेल मालिश करने से क्या होता है, वात का शमन होता है, वात का शमन होता है। शमन उस वात का होगा जो वात बढ़ी रहती है, जो बढ़ी हुई वात का शमन होता है। अतः शरीर में मर्दन करने से यह त्वचा के लिए परम हितकारी होता है। तो शरीर में जब तेल की मालिश करने से ये त्वचा के लिए, त्वचा के लिए परम हितकारी होती है। कहने का मतलब जब तैल वात बढ़ जाएगा तो वात बढ़ने की वजह से जो शुष्कता, रुक्षता ये सब त्वचा में आती है, उसकी वजह से टच सेंसेशन फील नहीं होता है, स्पर्श नहीं होता है। उसके लिए हम लोग तैल की मालिश करते हैं, अभ्यंग करते हैं, तो उससे क्या होता है कि वात का शमन होगा, वात का जो बढ़ी हुई वात का शमन होगा तो हम लोग का स्पर्श ज्ञान आसानी से हो जाएगा। अतः इसलिए चरक ने बोला है, सो अतः प्रतिदिन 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 तैल का व्यंग करना चाहिए, तैल का अभ्यंग करना चाहिए। तो इस तरह से ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, क्यों इसलिए त्वचा ये टच का कार्य करती है और त्वचा में वात का आश्रय होता है, तो ये बेसिक है। कहने का मतलब यहाँ पर पूरा पूरा नर्वस सिस्टम को एक्सप्लेन कर रहा है, नर्वस सिस्टम को एक्सप्लेन कर रहा है जो कि मॉडर्न का जो है, है ना। तो हम लोग जानते हैं कि जो जो टच इंद्री होती है उस तरह से जो आ, हम लोग को होता है, ये नर्वस सिस्टम पूरा पूरा एक्सप्लेन कर रहा है ये आयुर्वेद में सुश्रुत ने, चरक ने। इसके बाद देखेंगे कि जो चरक ने अभ्यंग बोला है शरीर के पूरे हिस्से में बताया है, तो चरक ने जो बोला है वो संपूर्ण शरीर में बोला है, संपूर्ण शरीर में बोला है, ठीक है ना। लेकिन वाग्भट भी संपूर्ण शरीर में बोलते हैं अभ्यंग को, लेकिन उन्होंने बोला है कि विशेष तौर से सिर में, सिर में, कर्ण में और पैर में ये विशेष रूप से करें, मतलब विशेष रूप से अभ्यंग करें, अभ्यंग करने को बोला है। उसके बाद देखेंगे कि जो अभ्यंग होता है या तैलाभ्यंग से क्या-क्या लाभ होते हैं, तो हम लोग इसको देख पढ़ लेते हैं, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। तो चरक ने बोला है कि नित्य प्रतिदिन शरीर में तैल का व्यंग करने वाले पुरुष के शरीर में अभिघात से अर्थात चोट से अभिहत अर्थात पीड़ित होने पर या बलपूर्वक कोई भी कार्य जैसे भार ढोना, गाड़ी खींचना, व्यायाम इत्यादि करने पर भी शरीर की त्वचा में अधिक विकार उत्पन्न नहीं होते हैं। और दूसरा पॉइंट उन्होंने बोला है कि प्रतिदिन तैल का व्यंग करने से मनुष्य की त्वचा का स्पर्श कोमल रहता है और अब अंग प्रत्यंगों में त्वचा पूर्ण भरी हुई होती है। पुरुष बलवान और देखने में सुंदर तथा प्रिय आकृति वाला होता है और वृद्ध होने पर भी वृद्धावस्था अर्थात ओल्ड एज के लक्षण पूरे न प्रकट होकर अल्प मात्रा में प्रकट होते हैं। तो इस तरह से ये पूरा का पूरा हम लोगों ने अभ्यंग हो या Tailabhyanga हो इसकी बातें कही है, चाहे चरक ने बोली, चाहे वाग्भट ने बोली, चाहे सुश्रुत ने बोली है, जो भी मैटर है आपके पास आ गया। उम्मीद है वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।